पब्लिक टीवी आपकी आवाद बॉलेविट मशूर का लाकर रागव जयाल का बागीश्वर पहुचने पर स्वागत किया गया बताते चले कि रागव देहरदून के मूल निवासी है और एक मशूर डांसर, कॉरियोग्राफर और एक्टर है उन्हें अपनी स्लो मोशन डांस स्टाइल की वज़े से किंग ओफ स्लो मोशन भी कहा जाता है रागव और उनकी टीम पिछले कई दिनों से उत्रखंड के अलग लग जिलों में मेडिकल केट, ऑक्सिजन सिलेंडर आदी अन्य जरूरत का समान वित्रित कर रहे हैं आज उनके पागेश्वर आगमन पर उनके द्वारकल तब 20 ऑक्सिजन सिलेंडर, ऑक्सिजन कंसेंट्रेटर, ऑक्सिमीटर, मास्क दवाईया आदी जमान पहुचाने का भरोसा दिलाया गया है उन्होंने सभी से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील की है मौल अोससाओ है अपराद बस हम लगे हुए हैं जैसे हम लोग को साइब तो ऑप्लों सपूरिया पाटी हूं मौल या और अरगनेज़ोसेशन नहीं तो लोकलत ही है और लोकल किता कर सकता उतना कर पार है जैसे रहंने बगैशवर में 20 stylinis दागेश्वार में हमने 20 cilinders, concentrators, पिथोड़ागर में भी हमने हमारा 8 कल रात को निकल गया है 20 cilinders 30 liters इच, चमपावत में cilinders भेजे हैं, पौड़ी गडवाल में cilinders भेजे, जितना साथ oxygen supply हो सकते हैं, जो एड आरी है हम सिर्ट्रिब्यूट कर रहे हैं उपर रिमोट चेतरों में, दार्चुला में गया है आज, और कोशिच जाहिए कि जितने ज्यादा पीएची और सीएची स्ट्रॉंग हो पाए, मेडिकल एड से, तो थोड़ा सस्टेनिबल हो जाएगा, यहां पे हिसाब करोना का, बहुत जरूरी है पीएची और सीएची और बहुत पहल होती है, इसलिए पीएची और सीएची स्ट्रॉंग करने, बहुत इंपोर्टन है, दूसरी चीज यह है कि हम लोग यहां पर आये हैं एड बातने, जो हम चार चार दिन में बातते हैं वह भी हमने एक ही दिन में बाता है, तो थांक्यू टू उमेश सर कि वो लोग खुशिय हम से हो सकता है, हम लोग लोकल लोग है, हम कोई सरकार नहीं है, लेकिन हमारी पूरी मदद सब एक साथ होके कर रहे हैं, लोकल कर रहे हैं, थांक्यू फोर हेल्पिंग अस और ऐसी ही, एक साथ होके एकता से लड़ी है, इस जंग से, यह पॉजिटिव मेसेज देना चाहिए पॉजिटिव मत होई है, फिलाल पहली बार नेगेटिव होई है, नेगेटिव होके रहे हैं, बस, दूसरी चीज़, समाजिक दूरी बहुत जरूरी है, सोशल डिस्टिंसिंग बहुत जरूरी है, गाउं में क्या आदत होती है, कि सब लोग शाम को एक साथ बेढ़ते हैं, थोड़े दिन की बात है, आपको लगने ही रहोगा, बिमार नहीं है, लेकिन आप दस को और लेके जा सकता है, तो प्लीज, समाजिक दूरी बहुत जरूरी है, धन्यवादि.